परशों की घटना है बोपाल से दो युगतियों का बोपाल के ही दो युगत निकिल और करण से प्रेम सम्वन था इसले दो साल से उनके भीच में रिलेशन रहा है इस भीच में युपतियों ने जब सादी के लिए दवाब डाला तो दौनों युगक इनको बेला पुशला के और शिल्वानी ले जाने का अस्वासन दिया कि तू रास्ते में जमुनिया घाटी पर उनको उतार के और उनसे बोला गया है कि यहां एक होटल में साधी का प्रबंद करेंगे यह रात को साड़े नो बजे के आस्वास इन्होंने अपने एक तीसरे साथी अंकित की मदद से बारी बारी जंगल में ले जाके और इनकी हत्या करने का प्रत्ने किया दोनों युगतियों के गले में चाकू के कई निशान हैं और सर पे बार भी किया गया और गला भी भोटा गया मौके पर एक एम्बूलेंस के चालक ने जब इनकी आवाज सुनी तो उसमें पर इनकी मदद की और पुलिस को सूचना दी दोनों गायल युगतियों को रिश्टिक हॉस्पिटल में बरत्मान में भरती कराके और उपचार कराया जा रहा है इस गटना के तीनों आरोपियों को बोबाल पुलिस की मदद से हमने दस्क्याब करके और गरतार कर लिया है आज मानली ने आले में इनको प्रस्त किया जा रहा है